अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में हम बात करेंगे carry cot या Car seat की। सो ये जो carry cot आपको नज़र आ रहा है, ये बेसिकली carry cot भी है, इसको हम Car seat के तौर पे भी यूज़ करते हैं और ये चेयर के तौर पे भी यूज़ होता है, बेबी चेयर के तौर पे। सो ये इसका थ्री इन वन फंक्शन है। वन बाय वन मैं आपको इसकी डिटेल्स बताती जाती हूँ, जिससे आपको आइडिया हो जाएगा कि ये कितना यूज़फुल है हमारे लिए। सो, सबसे पहले आपको यहाँ पर ये बेल्ट्स नज़र आ रहे होंगे। सो, ये बेल्ट्स जो हैं ये बेसिकली बेबी को यहाँ आप उसको cot पे रखें और उसके बाद आप इनके साथ बेबी को टाई कर दें। सो, ये बेबी को एक सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं। ओवरऑल आपको साइड से भी नज़र आ रहा होगा कि ये कवर है अच्छा खासा। सो बेबी के गिरने का ख़तरा इसमें नहीं होता। उसके अलावा अगर हम इसके मटेरियल की बात करें तो इंतहाई नरम और फॉर्म्ड फिल्ड ये मटेरियल है। सो इसमें बेबी हंड्रेड परसेंट कंफर्टेबल रहता है। उसके अलावा इसका एक और फंक्शन ये है कि इसमें आपको इस तरह की नेट जो है वो प्रोवाइड की जाती है, जिससे आप मॉस्किटोज़ से बेबी को प्रोटेक्ट कर सकते हैं और साथ ही साथ इसमें सन रूफ भी दिया जाता है। सो आप अगर बेबी को कहीं बाहर लेकर जा रहे हैं तो आप इस सन रूफ को आगे कर दें और ये इस तरह से टोटल अगर आप कवर करना चाहें तो आप इसको टोटल भी कवर कर सकते हैं और अगर आप सिर्फ सन रूफ जो है वो करना चाहें तो आप सिर्फ सन रूफ को भी आगे कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पर आपको साइड पे इसके बटन्स नज़र आ रहे होंगे। ये दोनों साइड्स पर दो रेड कलर के बटन्स हैं जिनकी जिनको प्रेस करने से बेसिकली ये जो इसका हैंडल है ये मूव करता है। सो जब हम इन बटन्स को प्रेस करते हैं तो ये हैंडल आगे या पीछे की तरफ आ जाता है। अभी मैं आपको करके दिखाती हूँ ये हैंडल, जिसकी वजह से बेबी को कैरी करना हमारे लिए ईजी होता है। ओके, सो अब आप देख सकते हैं कि ये हैंडल इन रेड बटन्स को प्रेस करते हुए मैंने दोनों साइड्स के बटन को प्रेस किया और इस हैंडल को मैं आगे ले आई हूँ। सो, जब ये हैंडल यूँ ऐसे मिड में आप ऊपर करें तो ये बेबी को कैरी करना बड़ा इजी होता है। इसके थ्रू आप बेबी को डाल के कहीं भी लेकर जा सकते हैं। उसके अलावा इस हैंडल पर आप डिफरेंट टॉयज़ जो हैं वो हैंग कर सकते हैं। जब बेबी लेटा हो तो वो उन टॉयज़ के साथ इंगेज रहता है। उसके अलावा आप इसको सीट भी बना सकते हैं या बेबी चेयर भी बना सकते हैं। वो भी मैं अभी आपको करके दिखाती हूँ कि आप कैसे बना सकते हैं। आप इसी हैंडल को पीछे की तरफ लेकर जाएंगे और एडजस्ट करेंगे तो ये बेबी चेयर में कन्वर्ट हो जाएगा। ओके, सो अब आप देख सकते हैं कि मैंने इसी हैंडल को यहाँ पीछे एडजस्ट किया है, यहाँ रखा है, तो ये यहाँ पर बेबी चेयर बन गई है जिस पे आप बेबी को आराम से लटा सकते हैं। और ये सपोर्ट इसने प्रॉपर हैंडल ने इसको प्रोवाइड की होती है, ऐसा नहीं होता कि ये हिले यहाँ से। सो ये हंड्रेड परसेंट कंफर्टेबल होता है बेबी के लिए। आप यहाँ बेबी को बिठाएं, फीड करवाएं या बेबी जो है उसको नॉर्मल आप यहाँ पर टाई करके छोड़ दें, बेबी आराम से उसने स्क्रीन टाइम है उसका ये कुछ भी है तो बेबी आराम से कंफर्टेबली यहाँ पर बैठ जाएगा। उसके अलावा आप इसी को Car seat के तौर पे भी एडजस्ट करते हैं। सो ये Car seat भी है, आप कार में इसको सीट पे रखें और इसको एडजस्ट करें, सो ये इजीली एडजस्ट हो जाता है। सो ये था three in one carry cot जिसके बहुत ही फ़ायदे हैं। अगर आपका बेबी बहुत छोटा है तो आप इसको हंड्रेड परसेंट यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपने कहीं आना जाना है, आप अकेले हैं और आपने बेबी को लेके जाना है तो आप इसको यूज़ करें, बेबी को इसमें रखें, हंड्रेड परसेंट सेफ़ होता है बेबी गाड़ी में। ऐसा नहीं होता कि बेबी गिरे, जब ये फिक्स हो जाता है तो ये मूव नहीं करता गाड़ी में और आप कंफर्टेबली बेबी को लेकर जा सकते हैं। या बेबी को उठा उठा के थक गए हैं या वो सो रहा है तो आप बेबी को इसके अंदर टाई करके रख दें, सो वो कंफर्टेबली अपना सफ़र गुजारेगा। उसके अलावा डेली रूटीन में भी आप बेबी को इस पर रखें तो वो आराम से जो है वो खेलता रहेगा इसमें। एक और फंक्शन इसका जो है वो ये है कि ये रॉकिंग मूवमेंट है इसकी। सो बेबी आराम से इसमें आप इसको ज़रा सा मूव करेंगे तो वो रॉक करता रहता है। मैं सो, इस तरह से कुछ इसकी रॉकिंग मूवमेंट होती है। जब आप बेबी को रखते हैं तो इस तरह से इसकी रॉकिंग मूवमेंट स्टार्ट हो जाती है और बेबी कंफर्टेबली सो भी जाता है। उसके अलावा इसके अंदर एक और फैसिलिटी है जो एक प्लस पॉइंट है मदर्स के लिए, और वो ये है कि इसके यहाँ बैक साइड पर आपको एक स्टोरेज मिलती है जिसमें आप डायपर्स वगैरह रख सकते हैं। सो ये इसका यहाँ स्टोरेज एरिया है, मैं आपको ये खोल के दिखा देती हूँ। ये इस तरह से। सो यहाँ पर आपने अगर डायपर्स रखने हैं, फीडर रखना है या नैपकिन वगैरह कोई छोटी मोटी चीज़ें रखनी है तो वो भी आप इसमें यहाँ रख सकते हैं। सो ये इसमें अच्छा खासा एक स्टोरेज बॉक्स भी है। सो आई होप आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अगर अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नेक्स्ट व्लॉग के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।